यूक्रेन युद्ध में रूसी सेना के उखड़ते पैर से जितना नुकसान नहीं हुआ था, उससे दुगना डेंट प्रिगोजिन की बगावत ने लगा दिया। रूस के राष्ट्रपति पुतिन की इमेज अब पहले की तरह अजेय और रूस के एकछत्र नेता की नहीं, बल्कि इस बगावत ने साबित कर दिया कि रूस के राष्ट्रपति महज एक ऐसे लीडर की तरह कर रहे हैं जिसका इकलौता मकसद अपनी कुर्सी को बरकरार रखना है।
एक राष्ट्रपति का डर। यूक्रेन युद्ध में करीब करीब एक हारी हुई लड़ाई ने रूस के राष्ट्रपति पुतिन की इमेज को पहले ही चकनाचूर कर दिया था। और अब wagner की बगावत के बाद उनके डर ने उन्हें एक डरे हुए राष्ट्रपति की छवि दे दी। एक्सपर्ट्स की राय में wagner और Prigogine वाले कांड से सबसे ज्यादा नुकसान Vlamidir Putin की इमेज को पहुंचा है। पुतिन की गिनती दुनिया के सबसे शक्तिशाली राष्ट्राध्यक्ष के तौर पर होती थी, लेकिन विद्रोह की घटना के बाद पुतिन एक डरे हुए राष्ट्रपति दिख रहे हैं। Prigogine के खिलाफ पहले सख्त बयान और फिर बयान पलटने का मतलब पुतिन की घटती ताकत और सत्ता पर कमजोर होती पकड़ से लगाया जा रहा है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि पहले गद्दारी का आरोप लगाना और फिर आपराधिक मामले हटाकर पैर पीछे खींच लेना, ये पुतिन की पहले की स्टाइल से उलट है, जो जाहिर करता है कि सत्ता के शिखर पर काबिज पुतिन की जो हैसियत और ताकत पहले थी वो अब घट रही है। रूस एक्सपर्ट कॉन्स्टेंटिन रेमचुकोव की एनालिसिस, wagner घटना के बाद पुतिन कमजोर दिखते हैं। पहले Prigogine को क्रिमिनल करार दिया और बाद में आपराधिक आरोप वापस। ये सब बड़े कदम को वापस लेने जैसा है जो पुतिन की कमजोरी जाहिर करता है। रूस के पूर्व वित्त मंत्री आंद्रेई नेचेव की नजर में रूस में कानून ने अपनी सारी पावर खो दी है। गंभीर अपराधों को भी राजनीतिक फायदे के लिए माफ किया जा रहा है और ये पुतिन की इमेज को नुकसान पहुंचाता है। सुबह देशद्रोही और शाम में माफी, ये जाहिर करता है कि रूस बड़े बदलाव की ओर है। वे अंदर खाने wagner के बॉस Prigogine और रूसी राष्ट्रपति के बीच डील के भी संकेत देते हैं।
लेकिन ये सब पुतिन के लिए शर्मनाक है, क्योंकि राष्ट्रपति होने के नाते वो देश की सेनाओं के कमांडर इन चीफ भी हैं। पॉलिटिकल एनालिसिस फर्म आर पॉलिटिके के फाउंडर तातियाना स्टेनोवाया के मुताबिक पुतिन और रूस को एक गंभीर झटका लगा है। इस सरकार पर काफी असर पड़ेगा। बेलारूस के पूर्व डिप्लोमेट और यूरोपीय council on foreign relations analyst Pavel Slunkin के मुताबिक पुतिन हार गए हैं क्योंकि उन्होंने दिखाया है कि उनका सिस्टम कितना कमजोर है। उन्हें बड़ी आसानी से चुनौती दी जा सकती है। प्रिगोजिन ने चुनौती दी, बहुत ही बोल्ड तरीके से विद्रोह किया और फिर वो हारे हुए व्यक्ति की तरह पीछे हट गए। यहां पर सिर्फ बेलारूस के राष्ट्रपति लुकाशेंको सफल साबित हुए। जब ताकत घटती है तो करीबी भी इज्जत देना छोड़ देते हैं। पुतिन के केस में इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि चीन जैसा मुल्क जिसने रूस का हमेशा सपोर्ट किया, अब वो भी पुतिन की अथॉरिटी और स्ट्रेंथ को परख रहा है। यानी इस एक घटना ने पुतिन के कैरियर पर सबसे बड़ा ग्रहण लगा दिया है। वैसे जल्दबाजी होगी ये कहना, पर यह भी सच है कि पुतिन अब कितने दिन तक और राष्ट्रपति रह पाते हैं वो उनके अपने कौशल और अपनी ताकत पर निर्भर नहीं करता, बल्कि विद्रोही गुटों की चाल और ताकत से तय होगा।